वक्फ कानून पर विश्व हिंदू परिषद की मोदी सरकार से बड़ी मांग। क्या मोदी सरकार वक्फ कानून करेगी रद्द? वक्फ संशोधन बिल पर मौलाना शहाबुद्दीन ने की ओवैसी की बोलती बंद। वक्फ संशोधन विधेयक को लेकर देश भर में बहस छिड़ी हुई है। अब विश्व हिंदू परिषद यानी वीएचपी का बड़ा बयान सामने आया है। दरअसल वीएचपी ने मोदी सरकार से बड़ी मांग की है कि मोदी सरकार वक्फ कानून को रद्द करे और एक नया कानून बनाए। वीएचपी की ये बड़ी मांग है, जहां पर वक्फ कानून में संशोधन की बात हो रही है, वहीं पर विश्व हिंदू परिषद की मांग ये है कि वक्फ कानून को ही रद्द कर दिया जाए। वहीं ऑल India मुस्लिम जमात के राष्ट्रीय अध्यक्ष मौलाना शहाबुद्दीन ने वक्फ संशोधन बिल के समर्थन में फिर से आवाज उठाई है। उन्होंने कहा कि ये बिल वक्फ की संपत्तियों को भू माफियाओं से मुक्त कराने में मदद करेगा। यानी एक तरफ ओवैसी से लेकर तमाम कांग्रेसी नेता, पूरा विपक्ष तिलमिलाया हुआ है कि वक्फ कानून में संशोधन की बात मोदी सरकार कर रही है, उसमें संशोधन करना चाहती है, ये बिल लेकर आ रही है मोदी सरकार, इससे ओवैसी तिलमिलाए हुए हैं। लेकिन वहीं पर मौलाना शहाबुद्दीन ने इसका समर्थन किया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि अगर इस बिल में संशोधन होगा तो जाहिर तौर पर वक्फ की संपत्तियों को भू माफियाओं से मुक्त कराने में मदद मिलेगी। इस पर विस्तार से बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आपको जानकारी देती हूं कि वीएचपी ने यानी विश्व हिंदू परिषद ने जो मांग की है, विश्व हिंदू परिषद के जो प्रांत मंत्री हैं तुषार डोगरा, उन्होंने Congress पार्टी पर बड़ा हमला बोला और कहा कि पुराना कानून हिंदुओं और सरकार की संपत्ति पर धर्म विशेष के लोगों का कब्जा करने के लिए बनाया गया था। इस खतरनाक कानून में 44 संशोधन करके भी कुछ हासिल नहीं होगा। यानी वीएचपी इसके पक्ष में नहीं है कि वक्फ कानून में संशोधन हो। वीएचपी साफ तौर पर यह मांग कर रही है कि इस वक्फ कानून को ही मोदी सरकार रद्द करे और एक नया कानून पारित करे। वीएचपी ने यह कहा कि साल उन्नीस सौ चौवन में यह कानून बना और साल उन्नीस सौ पचानवे में Congress सरकार ने संशोधन करके वक्फ बोर्ड को असीमित शक्तियां दे दी। इस कानून के अंतर्गत वक्फ बोर्ड किसी भी सरकार निजी संपत्ति को अपना बताकर कब्जा कर सकता है। वीएचपी ने कई उदाहरण दिए हैं। उन्होंने तमिलनाडु के एक पूरे गांव को किस तरीके से इस कानून के तहत अपने नाम पर कर लिया गया। वहां पर एक 1500 साल पुराना मंदिर भी था भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के संरक्षित स्मारक ताजमहल पर भी वक्फ बोर्ड ने दावा ठोक दिया है, जो सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है। ये बात वीएचपी ने कही और इसी के साथ उन्होंने बेंगलुरु में रामलीला मैदान को ईदगाह बताकर वक्फ बोर्ड ने अपना दावा ठोका। तो वहीं सूरत में नगर निगम बिल्डिंग को भी वक्फ बोर्ड अपना बता रहा है। तो देश भर में हजारों सरकारी और निजी संपत्तियां ऐसी हैं जिसपे कब्जे करके उन्होंने अपना दावा पेश कर दिया है। ये वीएचपी की ओर से बड़ा बयान सामने आया है, इसलिए वीएचपी मांग कर रही है कि इस वक्फ कानून को ही रद्द कर दिया जाए और मोदी सरकार एक नया कानून पारित करे। तो ये पूरी खबर है। वहीं पर जिस तरीके से मैंने आपको जानकारी दी कि मौलाना शहाबुद्दीन ने भी इस बिल का समर्थन किया है, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि भू माफियाओं का कब्जा जो है वो संपत्तियों पर है वक्फ की, और उसे मुक्त कराने में यह कानून मदद करेगा। मौलाना ने वीडियो जारी करके इस बिल के लागू होने की जरूरत पर जोर दिया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि वक्फ संपत्तियों की इससे सुरक्षा सुनिश्चित होगी और हमारे बुजुर्ग ने वक्फ संपत्तियों गरीब और कमजोर मुसलमानों की मदद के लिए बनाई थी, लेकिन भू माफियाओं ने इन संपत्तियों का दुरुपयोग किया है। ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई। लेकिन वहीं पर मैं आपको जानकारी दे दूं कि जिस तरीके से ओवैसी भड़के हुए हैं, लगातार वो ये कह रहे हैं कि अगर ये सरकार बिल लेकर आती है तो ये बिल जो है मुसलमानों के हित में नहीं है, हम सब जगह पर जाकर आंदोलन करेंगे। इसको लेकर जो BJP अल्पसंख्यक मोर्चा के प्रेसिडेंट है जमाल सिद्दीकी, उनका बड़ा बयान सामने आया है। एएनआई से बातचीत करते हुए जमाल सिद्दीकी ने यह साफ तौर पर कहा है कि ओवैसी जो खुद का माल लूट रहा है, ये वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी को लूट कर रखने वालों का दर्द है कि वो आंदोलन की बात कर रहे हैं। क्या कुछ उन्होंने कहा है, जरा सुनिए।
बिल्कुल इसका देश का मुसलमान स्वागत करेगा और ये बहुत दिनों से मुस्लिम भाइयों की तरफ से डिमांड थी कि जो वक्फ का कानून है इसमें बदलाव होना चाहिए, क्योंकि बड़ी आसानी से जो वक्फ बोर्ड में काम करने वाले लोग हैं, जो वक्फ बोर्ड की टीम है, जो उनके चेयरमैन हैं, जो उनके मेंबर्स हैं, वो लोग इसको लूट का लाइसेंस बनाकर इस्तेमाल कर रहे हैं और वक्फ की प्रॉपर्टियों को धड़ल्ले से बेचा जा रहा है, वक्फ की प्रॉपर्टियों को धड़ल्ले से जो है लोगों को जो है दिया जा रहा है। तो इसके लिए काफ़ी दिनों से जो है इसकी मांग उठ रही थी, लेकिन Congress ने वक्फ की प्रॉपर्टी को वोट बैंक के लिए जो काम करते थे उनको उनको देने के लिए काम किया, उनको खुश करने के लिए काम किया, इसलिए इसमें कोई कार्रवाई नहीं की। और मुझे खुशी है देश भर के मुसलमानों में, गरीब मुसलमानों में, बेवा, यतीम, बेसहारा मुसलमान जिनके लिए वक्फ दान में दिया गया था, उनमें भी खुशी है, एक उम्मीद है। इस जो वक्फ अमेंडमेंट बिल का नाम उम्मीद है, तो उसी प्रकार से एक उम्मीद जागी है कि अब कुछ भला होगा। और मुझे खुशी है इस बात की कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने इसमें सबका ख्याल रखा है। आप देखेंगे तो अभी तक वक्फ बोर्ड के जो चेयरमैन बने हैं, जो सदस्य बने हैं, उसमें पसमांदा भाइयों का हिस्सेदारी नहीं के बराबर होता था, मुश्किल से दो पाँच परसेंट होता था। उसमें हमारी बहनों का इस्तेमाल का भागीदारी नहीं होता था। माननीय प्रधानमंत्री जी ने इसमें बहनों को भी भागीदारी दी है, महिलाओं के लिए रिजर्वेशन दिया है, उसमें पसमांदा मुसलमानों के लिए रिजर्वेशन दिया है और एक बहुत शानदार बिल लेकर आए हैं जिससे इसका इस्तेमाल गरीबों के लिए किया जाएगा। ये ओवैसी साहब का खुद का जो लूट का माल है, जो मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के लोगों ने वक्फ के प्रॉपर्टी को लूट कर रखा है, जो मदनी साहब ने वक्फ के प्रॉपर्टी को लूट कर रखा है और जितने भी साहबान हैं उन्होंने लूट कर रखा है, ये उनका दर्द है। और ये चाहते हैं कि ये बिल ना आए जिससे लूट का माल उनके पास बरकरार रहे, पर ये होने वाला नहीं है। और ये इनका विरोध बिल्कुल गीदड़ धमकी है। मैं आपको बताऊँ, ओवैसी साहब ने तीन हज़ार करोड़ रुपये की जगह हैदराबाद में वक्फ प्रॉपर्टी का रखा हुआ है अपने पास, बहुत ही आ, कम कीमत में रखा हुआ है। आप अगर देखेंगे तो वक्फ बोर्ड के प्रॉपर्टियों को हर कांग्रेसी नेताओं ने लूट कर रखा हुआ है कि कोई भी नाम ले लें, उनके पास वक्फ की प्रॉपर्टी उनके पास पड़ी हुई है, उन्होंने अवैध तरीके से या तो बहुत कम पैसों में लेकर रखा हुआ है। तो ये लोग परेशान हैं कि अब ये प्रॉपर्टी उनके हाथ से चली जाएगी, लेकिन इनके परेशानी में कोई भी मुसलमान शामिल नहीं है। ये खुद को मुसलमानों का लीडर बताते हैं, ये खुद को मुसलमानों का रहनुमा बताते हैं, लेकिन मुसलमान इनके वक्फ के मामले में साथ में नहीं है, क्योंकि मुसलमानों को मालूम है कि सत्तर सालों से लेकर अभी तक वक्फ के तरफ से किसी का भला नहीं हुआ है। भला हुआ है तो इन्हीं Congress के नेताओं का, इन्हीं लूट मार करने वाले नेताओं का भला हुआ है जिन्होंने वक्फ की प्रॉपर्टी को लूट खाई है। तो इसलिए इनके साथ कोई नहीं है। ये हमेशा कहते हैं हम आंदोलन करेंगे, आंदोलन करते हैं, लेकिन अभी ये सड़क पर आने की इनकी हिम्मत नहीं है। दूसरी बात, अगर आप देखेंगे तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने उसको जेपीसी के सामने इसलिए भेजा था कि आप आएँ, इस पे इशू पे चर्चा करें, आप बताएं कि आपको दिक्कत कहाँ है। कोई नहीं आया, सब ये कहते हैं वक्फ के बिल को कैंसिल कर दो। क्यों कैंसिल कर दो भाई? जब गरीबों के लिए वक्फ किया जाता हुआ है तो उस वक्फ के प्रॉपर्टी का इस्तेमाल गरीब करे, उसका फ़ायदा गरीब को मिले, बेवा को मिले, यतीम को मिले, बेचारा को मिले, इसमें महिलाओं की भागीदारी हो, इसमें पसमांदा मुसलमानों की भागीदारी हो, इसमें सबकी भागीदारी हो, इसके लिए इसको बनाया गया है। तो अब स्क्रैप क्यों कर दें? तो ये जो इनकी साजिश है, और इन्होंने यहाँ तक साजिश की है कि मैंने प्रधानमंत्री जी को चिट्ठी भी लिखी है कि जो उन्होंने मुसलमानों को बदनाम करने के लिए ये कहा है कि एक सौ, एक करोड़ बीस लाख मुसलमानों ने ईमेल किया है। अरे भाई, एक करोड़ बीस लाख मुसलमानों के पास ईमेल खाते हैं क्या? बीस बाईस करोड़ मुसलमान देश में रहते हैं और एक करोड़ बीस लाख मुसलमानों ने ईमेल कर दिया। मुझे तो शंका है, और शंका ही नहीं, मुझे किसी ने जानकारी दी है कि इनके बैठे हुए रिश्तेदारों ने, इनके बैठे हुए लोगों ने पाकिस्तान से भी ईमेल करवाए हैं।
ये जिस प्रकार से आंतरिक मामलों को विदेशों को शामिल करके देश को कमज़ोर करने का काम कर रहे हैं, मैंने माननीय प्रधानमंत्री से इसकी भी जांच करवाने के लिए बात कही है, इनसे रिक्वेस्ट किया है कि दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए। इन्होंने आखिर ईमेल लाए कहाँ से? तो ये जो इनके करतूत है ये सब बाहर आ रहे हैं और ये वक्फ बिल आकर इनके सारे लूट के माल को बाहर निकाला जाएगा। माननीय प्रधानमंत्री जी के माध्यम से उसको गरीबों काम में, उन्नति में, शिक्षा में, रोजगार में, उनकी स्वास्थ्य की सेवाओं में लगाया जाएगा। और जो सही मानों में जिन्होंने दान में दी हुई प्रॉपर्टी अपनी दी है, जो अल्लाह के नाम पर दान दिया है, उसको सही मानों में अल्लाह के राह पर खर्च किया जाएगा।
तो कुल मिलाकर कुछ इस तरीके से वक्फ कानून में संशोधन जो बिल है उसको लेकर ये सियासी संग्राम भी छिड़ा हुआ है, आरोप प्रत्यारोप का दौर भी चल रहा है। लेकिन वीएचपी ने जहां बड़ी मांग की है कि इस कानून को रद्द कर दिया जाए, तो वहीं पर जो कई मौलाना हैं वो इस बिल का समर्थन कर रहे हैं, तो वहीं पर पूरा विपक्ष ओवैसी से लेकर तमाम नेता इस बिल का विरोध कर रहे हैं और वो सरकार को धमकी दे रहे हैं कि हम आंदोलन करेंगे, हम सड़कों पर उतरेंगे, हम ये जो बिल है ये हमारे खिलाफ है, इस तरीके की बातें वो कर रहे हैं। और इस तरीके से इस पर पूरा जो कह सकते हैं कि संग्राम जो है इस बिल को लेकर वो फिलहाल छिड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। इस पूरे मामले को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।